हमारे chapter का नाम है residential status पहले इसको हम ध्यान से समझेंगे यह residential status क्या है उसके बाद इसके अंदर करेंगे हाला कि इसके अंदर जो सबसे main है वो section number 6 से related है अब सबसे पहले residential की हम बात करते हैं तो अगर मैं residential की बात करूँ तो इंडिया अब मैं simple बात करूँ ना residential का मतलब होता है रहना residential का मतलब है रहना थोड़ा थिकनेस बढ़ा देते हैं समझेगा समझेगा residential का मतलब रहना और स्टेटस का मतलब होता है कि उस जगह का स्टेटस बोड़ पर ध्यान दीजे बोड़ पर residential का मतलब रहना और स्टेटस का मतलब क्या है पहले हम इस points को अच्छे से समझेगे chapter को फिर हम देखेंगे अब मान लेते हैं कि हम इंडिया की बात करें अगर तो कुछ वेक्ति ऐसे हैं जो इंडिया के अंदर रह रह रहे हैं और कुछ वेक्ति ऐसे हैं जो कि इंडिया से आपके बाहर रह रहे हैं दोनों possibility है खिक है अब जो भारत के अंदर रह रहा है और एक बाहर रह रहा है तो हमारा ये चल क्या रहा है topic subject क्या है income tax तो income tax में government का motive या मुद्दा क्या होगा बताओ कि हम किस वेक्ति से tax लेना चाहिए किस से नहीं लेना चाहिए अब मान लो एक वेक्ति पर्मानेंटली बाहर रह रह रहा है इंडियन गवर्मेंट बोले कि भाई तुम भी हमें tax दो तो क्या ऐसा possible है अगर मान लेते हैं कि मोदी जी चले जाए और जाके जो वाइडन से बोले कि भाई tax दो तुम पॉसिबल है ऐसा नहीं है सर यानि लेक्ति से ही tax वसूल सकता है जो इंडिया के अंदर है अब लेकिन जो वाइडन एक दिन के लिए इंडिया तीन चार दिन के लिए टूर पर आते हैं जैसे वो टूर पर आया इंडिया के अंदर तो ऐसा थोड़ी income tax department पकड़ लेगा बोलेगा भाई अब नहीं जा सकते पा इंडिया में आ गया या कोई वैक्ति इंडिया से देखा होगा दस-दस साल के लिए इंडिया से बाहर चले जाते हैं जिसको बोलते हैं NRI non-indian resident बहुत समय के लिए चले जाते हैं फिर वापस एक दिन आए अपने फैमिली वालों से मिलने के लिए तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम बोले कि भाई जो 10 सालों में income कमाया सफ़े अब भारत में tax दो तुम इंडिया में आ गए हो, नहीं हो सकता, तो मैं status की बात कर रहा हूँ, status मतलब कब आपको tax देना है, कब आपको tax paid करना है, ये तो एक तो ये जानेंगे इसके अंदर, residential मतलब आप इंडिया में हो, तो कितने दिन के लिए जब आप इंडिया के अंदर रहोगे, तब हम आपसे tax वसू लेंगे, तो उसे क्या बोला गया, residential status, यानि भारत के अंदर आप हो, तो इसका मतलब ये नहीं है, आपसे tax लिया जागा है, कुछ शर्ते हैं, कुछ नियम है, वो नियम फुल्फिल करोगे, तब आपको tax देना पड़ेगा, दूसरी बात, ऐसा एक question exam में आता है, और वैसे भी मैं बताऊं, आप Indian citizen, Indian citizen कब होता है अब देखा होगा, अभी बहुत सारा cases चल रहा है, कि भाई कोई बाहर के वेक्ति इंडिया में आके citizenship ले रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, जैसा ही आपका यहाँ पे UID, Unique Identification Number, या फिर आप कहलो आधार card, आपका बन गया, आप हो गया resident Indian, Indian citizenship मिल गई, जैसे बाहर देशो में आपको वहाँ के citizen होने के लिए बताईए क्या होता है, आपने word सुना होगा, green card, ऐसे इंडिया के अंदर अधार card, समझ रहे हो बात, तो इंडिया के अंदर क्या होगा, अधार card, जैसे ही आपका अधार card बना, आप Indian citizen हो गया, अधार card बनने के बाद तो सारे document आप बन आ सकते, pen card, pen card, सब उसी सब बन जाएगा, तो इंडिया में बनने के लिए अधार card, तो जरूरी नहीं है कि आपके पास अधार card है, मतलब हम आपसे tax ले लेंगे Indian citizen, क्या पता आपने अधार card बनाया और 5 साल की उमर में, आप तो एक साल से कम, बच्चे का भी बन जाता आपने अधार card बनाया, अपि USA पर्मानेंटली चल गए, तो इसका मतलब क्या यह हो सकता है, कि हम आपसे tax लेंगे आप पर्मानेंटली USA में हो, नहीं, क्या आप Indian citizen नहीं हो, हो, क्या एक व्यक्ति, एक ही country में citizen हो सकता है, ऐसा नहीं है, कितनी country में हो सकता है, different country में, जैसे की बीच में अभी news आया था, अक्षे कुमार को Canada का citizenship मिल चुका है, पहले से, तो वो वहां का भी citizen है, और India का भी citizen है, समझ रहे हो ना, तो अब ऐसा थोड़ी एक Canada का government बोलेंगे, तुम यहां के citizen हो, तो मुझे tax दो, अब जितना film से वहां पैसे कमार रहे हो, नहीं हो सकता person का अलग अलग निकाला जाएगा, तो sir, person का मतलब वही जो की पहले हमने देखा था, साथ बिलकुल, जो वो साथ है ना, उन साथों का अपना एक अलग status निकाला जाएगा, जिसके अंदर हम इस chapter में सीखेंगे, यानि simple सी बात है sir, एक word में, एक line में इस chapter का अगर नाम को म आएगा कि आप इंडिया में tax देने के लिए libel हो या फिर नहीं हो, आपका status के हिसाब से आप tax paid करोगे या नहीं करोगे, irrespective of आपका birth कहां पे है, इंडिया का है या इंडिया के बाहर का है, उससे लेना देना नहीं है, आप Indian citizen हो या फिर नहीं हो, उससे कोई फरक नहीं पढ़ता, only and only one thing, कि आपका status क्या है, उस पे depend करेगा, इतनी बाते मैंने बताई आपको, एक simple सा मैं question पूछता हूँ, क्योंकि chapter थोड़ा सा interesting है, तो धीरे धीरे चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं एक question आप से पूछूँ अगर बहुत simple सी बात है, आप बताईएगा, म ये income tax में section number 6 के अंदर आता है, maximum cases है, इस chapter में वैसे तो section काफी है, लेकिन सबसे important होता है हमारा 6, residential status, residential की बात मैं करूँ, तो residential का मतलब होता है रहना, सर यहाँ पे residential का मतलब English का Hindi meaning मैंने बताया रहना, लेकिन यहाँ पे residential का मतलब है, कि आपको residential तभी दिया जाएगा, जब आपको क्या paid करना हो, tax paid करना हो, government को, तो आपका status पहले check होगा, उसके बाद दिया जाएगा, status का मतलब आपको tax या तो tax आपको देना हो सकता है या नहीं देना हो सकता है, तो अगर आपको tax नहीं देना तो non resident आ जाओगे आप, अगर आपको tax देना है तो आप resident में आ जाओगे, तो status का मतलब यह है, या तो आपको देना पड़ेगा tax या नहीं देना पड़ेगा, मैं बहुत simple सा मैं अगर example लूँ तो इंडिया के अंदर अगर मैं बात करूँ इंडिया के अंदर आप इंडिया के अंदर अगर रह रहे हो तो इसका मतलब यह नहीं कि आपको text देना पड़ेगा आपके respective of income क्या है ऐसा भी हो सकता है कि इंडिया के अंदर कोई foreigner इंडिया के पड़ेगा यह देखेंगे इसके अंदर हो सकता है को इंडियन citizen हो citizen क्या होता है सर जब कभी इंडिया के बाहर आप जाओगे न तो citizen का मतलब होता है बहुत simple सी बात है वहां का green card मिल जाता है आपको तो उसे क्या बोलते हैं वहां का resident बोल दिया जाता है वहां का नागरिक आप क्या हो जाओगे इंडियन citizen अधहार कार्ड के लिए जरूरी नहीं होता या फिर इंडिया कहीं का citizenship लेने के लिए ऐसा जरूरी बिल्कुल भी नहीं होता कि वहां आपको बॉन होना है वहां आपको जनम लेने का कोई अवशक्ता ऐसा नहीं है कई लोग ऐसे होते हैं ज हर एक कंट्री में citizenship होना पॉसिबल है लेकिन residential status हर एक कंट्री में होना पॉसिबल नहीं क्योंकि व्यक्ति एक ही कंट्री में टेक्स देगा या इंडिया में देदे अगर दोनों जगा टेक्स देदेगा तो उसके पास बचेगा ही नहीं कुछ वैसे भी ठीक है ना तो simple एक लाइन में इस सब्द को अगर हम खतम करें के एक वर्ड में खतम करें तो residential status वाले चप्टर में क्या सीखेंगे कौन व्यक्ति इंडिया में टेक्स देने के लिए लाइबल है टेक्स कितना देगा वो तो बाद में सीखेंगे पहले ये तो पता कर लो कि टेक्स देने के टेक्स जो होता है, income tax एक कोशन आता है, बहुत सिंपल सा कोशन है, income tax depend on residential status मैं रफली लिख रहा हूँ, not on citizenship इस तरीके से कोशन है, मैं दिखाऊंगा भी, बढ़ाऊंगा भी, कोशन क्या कहता है सर, income tax के अंदर paper में पूछते हैं सवाल examiner, बताइए कि income tax उसके residential status पर depend होता है, ना कि उसके citizenship पर depend होता है, क्या आप इससे सहमत है, इस पर comment करिए, ये कोशन होता है, तो बिलकुल सर हम इस पर agree करते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं होता कि आपका citizenship हो और आप वहाँ पर tax दो, मैंने धेरो example दे दिये आपको, कल्पना चाबला इंडि इंडिया के हैं, जैसे कि आपने अगर world richest person में देखा होगा, तो एक हमारे इंडिया के बाहर UK में रहते हैं, लक्ष्मी पती मित्तल नाम है उनका, ठीक है, अगर सुनाओगा, steel के कारूबारी है, तो वो भी इंडिया कही है, लेकिन UK में रहते हैं, बहुत richest person है, वो भी top 10 क अंदर आते रहते हैं हर बाद, तो वो भी Indian citizen है, ऐसा ही और भी आप देखोगे, तो बहुत सारे वेक्ति आपके नोन में भी होगे, जो कि यहां से तो चले ही गए, अब वो तो US में रह रहे हैं, कनेडा रहे हैं, दुबाई रहे हैं, नेपाल रहे हैं, कहीं और रहे हैं, ठीक है, तो सर वो citizen कहां के हैं, वो citizen यहां के हैं, तो क्या आप वो दुबाई रहे हैं, तो क्या उससे टेक्स बसूल ले, नहीं, लेकिन अगर उसका residential status इंडिया में हो जाएगा, तो फिर हम उससे text लेंगे, चाहे तुम कहीं भी रह रहे हैं, उससे मतलब नहीं है, तो सर क कब होगा कोई व्यक्ति residential status इंडिया का, कोई तो होगा है इसका parameter, कोई तो पैमाना होगा, बिल्कुल होगा, तो क्या होगा, वो देखेंगे हम, सबसे पहले हम residential status की बात करें, तो residential status हर एक व्यक्ति का निकाला जाता है, कितने व्यक्ति होते हैं, total साथ, individual का अलग निकलता ह कंपनी का अलग निकलता है, हुफ का अलग निकलता है, बहुत अच्छे से, तो सर, income tax के अंदर individual का residential status होने के लिए आपको दो बातों का ख्याल रखना पड़ता है, किन-किन दो बातों का ख्याल रखना होगा, ध्यान से देखिएगा, अगर आप इंडिया में tax, अगर आप income tax के according tax देगे ना, तो या तो आप resident होंगे, या फिर आप resident नहीं होंगे, दो ही बात हो सकती है ना, या तो आप resident है, या फिर resident नहीं है, दो चीज़े हैं, पहली बात, ये ध्यान रखेगा, यानि सर, हम या तो resident होंगे, या फिर क्या हो जाएंगे हम, नोन रेजिडेंट, आप नोन रेजिडेंट को simple सब्दों में समधो, क्या आप हिंदुस्तान के नागरीक ही नहीं हो, आप अंगरेज हो, ये समझो अपने आपको, रेजिडेंट के मतलब आप अंगरेज क्यों ना हो, लेकिन income tax department बोलेगा, कोई फरक नहीं पड़ता, आप हिंदुस्तानी ही मानेंगे हम आपको, तो non-resident सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप resident हो, तो non-resident नहीं होगे, तो sir resident होने के लिए, सरकार ने दो condition बनाए हैं, उस दो condition में से, कोई भी एक condition अगर आपने fulfill कर दिया, तो आप बच नहीं सकते, फिर सरकार के दाइरे में आ जाओगे, दो condition बोला है, चेक कर लो इसका, income tax department को बोला गया, income tax department, आपको एक काम करना है, इस वक्ति का, कोई भी वक्ति का tax निकालने से पहले ये दो बाते जान लेना, सबसे पहले residential status जो हम निकालेंगे, किस साल का निकालेंगे, जिस साल पैसे को वो कमाएगा, उसी साल का निकाला जाएगा, जिस साल पैसे को earn करेगा, और जिस साल पैसे को earn किया जाता है, उसको पर्षान पर नम्हें ऑलन फ्सक्त्राइब ट्रीजज निया अजिए कर दूल पर ट्रीज यंदिए 182 days in previous year previous year को थोड़ा short form में लिख दिया मैंने PY अगर आप भारत के अंदर 180 दिन रुख जाओगे तो हम बोलेंगे आप resident हो यानि जो वाइडन भी भारत के अंदर अगर गलती से रुख गया एक सो बियासे दिन तो इंडियन गवर्मेंट उसे छोड़ने वाली नहीं है उसकी सारी इंकम के क्या करेंगे टेक्स ले लेंगे 182 days in previous year यानि जिस साल के लिए टेक्स निकाल रहे है माल लेते हैं पुतिन आ गया इंडिया में वार हो रहा है महाँ पे इंडिया में आके रहे गया अगर वो 180 दिन इंडिया के अंदर रह लेता है आके तो इंडियन इंकम टेक्स डिपार्टमेंट बोले कि पुतिन साब जितनी भी प्रोपर्टी है अब उसके उपर आप क्या करो टेक्स इंडिया में भरना पड़ेगा यानि आपका स्टेटस क्या हो जाएगा रेजिडेंट माना जाएगा और रेजिडेंट जैसे होगे तो आपके उपर इंडिया के सारे कानून अपलाई होने चालू हो जाएगे मान लेते हैं इलोन मस्क आजाए इंडिया में तेसला का फर्म लगाने के लिए और वो यहाँ पे इंडिया के अंदर रुख जाता है और वो काम में इतना विजी हो गया कि 190 दिन रह गया फर्स जाएगा फिर इंडिया में फिर जितने भी पैसे कमा रहा है उस सभी पे उसको टेक्स कहां देना पड़ सकता है इंडिया के अंदर है तभी टेक्स लेंगे नहीं लेंगे नहीं है कमाई तो हम लेंगे ही नहीं हम तो यह कह रहे हैं कि हम टेक्स की बात नहीं कह रहे हैं आप गवर्मेंट आपको टेक्स लेने के लिए देख सकती है नहीं देख सकती 182 डेज अब government ने बोला भीया ये 182 days government को लगा कि जब 182 days का rule बना रही थी तो government को लगा यार हमने ज़्यादा वक्त बोल दिया इनको कुछ वेक्ति आते हैं 100 दिन रुखते फिर भाग जाते टेक्स की डर से फिर 100 दिन रुखते फिर भाग जाते बाहर ऐसा कर सकते हैं न वो एक साल में आये 100 दिन में सारा अपना काम बनाया निप्टाया और चलेगे बाहर इंडिया में टेक्स से क्या हो रहे थे बच रहे थे government ने बोला रुख जाओ ऐसे वेक्ति के लिए एक और रूल लेके आएंगे बोला कि अगर कोई ऐसा वेक्ति है जो ऐसा काम कर रहा है तो हम चेक करेंगे उस case के अंदर ये इसको बोला जाता है पता है क्या बेसिक कंडिशन मैंने लिखा नहीं मैं बता देता हूँ इसको बोला जाता है सर बेसिक कंडिशन बेसिक कंडिशन इसे बोलते हैं हम basic condition और सर यह कौन सा basic condition number बताया मैंने 1 basic condition क्या है 1 याद रखने में आसानी होगी सर basic condition number 1 है section 6 के according दूसरा बोला basic condition number 2 basic condition number 2 सर basic condition number 2 में क्या बताया होगा सरकार ने क्योंकि कुछ rule तो कुछ strict बनने थे यहाँ पर तो basic condition number 2 में बोला कि अगर कोई भी if person stay in India 60 days in previous year यानी बोला गया अगर कोई वेक्ती 60 दिनों के लिए भारत में रुखता है अगर इस से बच गया तो दूसरा चेक करेंगे कोई वेक्ती 60 दिनों के लिए भारत में रुखता है कब previous year में और पिछले सालों में पिछले चार सालों में 365 days in last four year में सर ये condition लगेगा उसके उपर क्योंकि वो बार बार government को धोखा दे रहा था तो अगर इस condition से बच गया हम उसके उपर दूसरा apply करेंगे क्या apply करेंगे सर 60 दिन अगर तुम आ गए इंडिया में चलो 182 days नहीं आए 90 दिन आए चलो 90 दिन देख लिया 90 दिन आपके current year में चेक करेंगे फिर हम चेक करेंगे पिछले सालों की अगर पिछले चार सालों के अंदर अगर आप 365 दिन आ रहे हो इंडिया में कितने 365 दिन और ये दोनों बाते अगर complete होता है बीच में देखो मैंने क्या लगाया है and का मतलब होता है दोनों अगर इन दोनों बातों को एक साथ complete कर रहे हो तब भी आपका status क्या होगा resident होगा अगर इन दोनों में से आपने कोई भी एक यह नहीं कि यह भी करोगे और यह भी करोगे इन दोनों में से कोई भी एक आप complete करोगे तब भी आपको क्या बोला जाएगा resident बोला जाएगा अगर इन दोनों में से कोई भी नहीं करते अगर इन दोनों में से कोई भी नहीं करते आप if basic condition one or two not satisfied अगर आपने basic condition satisfied नहीं किया कोई भी इन दोनों में से one or two तो आप क्या माने जाओगे आप अजाद हो text implement से सरकार आपको हाथ भी नहीं लगा सकता text के point of view से तभी बहुत से simple से definition क्या बता है सर अगर आपके उपर इंडिया के अंदर चाहे कोई भी हो आपका citizenship से मतलब नहीं है हमें हमें क्या मतलब है आपके status से status देखेंगा अगर 182 दिन आप इंडिया में रह रहे हो पैसे कमाएं तो text देना पड़ेगा आपको क्या बोल दिया मैंने आप हो resident अगर इससे बच गया तो government ने दूसरा rule लगाया सर दूसरा rule क्या लगाया कि अगर person stay करता है इंडिया के अंदर 60 days और 365 day last 4 year के अंदर दोनों एक साथ तब भी आप क्या मानने जाओगे resident एक example लेता हूँ आप देखो simple सी बात है मान लेते है Ricky pointing पता कौन है ये जो match देखते हैं उनको पता है सबसे ज़्यादा world cup यहीं लेगे है Ricky pointing तो Ricky pointing है मान लेते हैं इंडिया में हर साल 100 दिन के लिए आता है पिछले 10 साल से यहीं चल रहा है इसका 100 दिन के लिए हर साल आ जाता है अब पूछा गया इसका resident status बताओ तो सर पहले हम चेक करेंगे कौन सा लगा है इस पे यह वाला यह इस साल के लिए निकालना यह हमारा current year है तो पहले चेक करते हैं क्या current year में 180 दिन है नहीं है चलो बच गया अब अभी नहीं बचेगा पहले दूसरा भी देखेंगे अब इसमें क्या बोलता है current year में कितने दिन 6.000 यस यह तो done कर गया पिछले चार सालों में कितने दिन तो पिछला चार साल यह है क्या 365 दिन है पिछले चार सालों में है 400 दिन हो गए न ती 665 नहीं होना चींव उससे ज़ादा होगा तो चलेगा तो कम होंगे तो फिर यह बच जाता मान लो इस साल आता suppose करो आपका दूसरे answer मैं देता हूँ इस साल आता 100 दिन के लिए एक बार कर लेते हैं और एक बार कर लेते हैं 60-60 दिन आया है ठीक है इसके बाद नहीं है पहले येलो वाले जो कर रख है मैंने उसकी बाद करते हैं तो येलो वाले के हिसाब से ये वाला condition दोनों पूरी कर रहे हैं तो इसका येलो वाले के हिसाब से आपका जवाब होगा ये क्या है resident मैं r symbol डाल रहा हूँ इसको क्या ये resident और red वाला जो मैंने लिखा है चलो यहाँ पर तो आ गया है इसके अंदर लेकिन पिछले चार सालों म current year वाला नहीं पिछले मैंने बोला last current year को छोड़ दो उससे पिछले वाला मैंने 90 days बोल दिया क्या कहीं पर नहीं यहाँ 60 60 लिखा है देखो 60 अगर मैंने बोल दिया है तो आप समझ जाओ 60 और 365 की बात करना हूँ बताओ बताओ हाँ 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 बिल्कुल एक कोश्चन देखो कोश्चन यह आया सर यहाँ पर वो 35 दिन है और इस साल पूरे साल है 365 दिन तो current year में कितने दिन होना चीए 60 तो है नहीं current में तब भी non resident ही हो जाएगा यह दोनों बातें यहां पर इखटा complete होना चीए क्योंकि हम रेजिदेंशल स्टेटस इस साल का निकाल रहे हैं अगर मैं इसका रेजिदेंशल स्टेटस आप से पूछूँगा तो current में 365 है तब तो यही वाला पूरा कर रहा है इधर क्यों जाएंगे हम ठीक है ना अब आ जाता है सर यहां तक आपके question थे अब आ जाते है exception के मतलब इंडिया के लोग जो थे इंडिया के लोग उन्होंने क्या करा जोर सोर से विरूद किया हम साट दिन आते हैं अपने family से मिलते हैं और फिर हर बार आना जाना लगा रहते हैं हम तो यहां के भी हो जाते हैं और वहां के भी रहते हैं दोनों जगा टेक्स देने कुछ व्यक्ति के लिए कुछ व्यक्ति के लिए बोला कि आपके उपर सिर्फ यह रूल लगेगा यह वाला नहीं चेक करेंगे भारतिय जो भी हो आप आपके उपर सिर्फ कौन सा रूल लगेगा यह वाला लगेगा यह वाला चेक नहीं करेंगे तो ऐसे कौन-कौन से व्य आपको तो exception case सर किसका exception case या अगले पेज़ पर चले चलो अगले पर चले नहीं इस पर थोड़ा सा है exception का मतलब होता है अपवाद जो हमने सीखा है वो सीखा तो ठीक है लेकिन इन बातों पे वो सीखी हुई बातें अपलाई नहीं होगा अभी तक सीखा है कोई वेक्ति एक कंडिशन से बचा तो हम उसके उपर अपलाई करेंगे दूसरा अगर दूसरे से बचा तब वो बच गया अभी तक यह सीखा है लेकिन exception का मतलब कोई वेक्ति जो है उसके लिए हम दूसरा देखेंगे नहीं एक से बच गया मतलब वो बच तो क्या-क्या बोला गया दो तरीके के एक कई बार person ऐसे होते है ना number one person go outside India for employment के लिए इंडिया से बहार employment purpose के लिए जाता है कौन इंडिया के वेक्ति अब नौकरी करने गए इंडिया से बार इंडिया में कभी आते हो 70 दिन कभी 90 दिन कभी 80 दिन 50 दिन हर साल तो आओगे family से मिलने के लिए तो ऐसे situation में आपके उपर दूसरे वाला condition अपलाए नहीं होगा सिर् अगर 50-60 दिन दो मेने की छुटी का उन्होंने देख लो आप 2,5 मेने का तो चलेगा आप पर ठीक है ना तो यहां पर रखा गया दूसरे नंबर पर क्रूमेंबर क्रूमेंबर कौन होता है पता है आपको कौन होता है बताओ अगर मैं आपको क्रूमेंबर दिखाओं तो है क्रूमेंबर मेरे पास क्रूमेंबर की हम बात करें तो जो इंडियन शिप है न इंडियन शिप आपकी बात बिलकुल सही है सर जो एरपोर्ट पे होते हैं और जो इंडियन एयरलाइन ये किसी भी एरलाइन में होते हैं उससे भी क्रीव बोला जाता है अब तभी ट्रैवल करोगे तो हमारे क्रीव करके वर्ड यूजज करते हैं लेकिन हम शिप की बात करेंगे Indian ship कोई भी Indian ship पर या Non Residence किसी भी ship पर दो तरीकी के वेक्ति ही होते हैं एक ship को चला रहा होता है उसको क्या बोलते हैं जो ship को चला रहा रहा होते है जो सर्व करती है एर होस्टेट बोलते हैं उसे crew member बोलते हैं ठीक है ना तो और जो वक्ति काम कर रहे होते हैं उसे क्या बोले जाता है crew member तो ऐसा वक्ति कोई भी हो जो की Indian ship पे या किसी जो non-residence ship पे as a crew member काम कर रहे हो crew member क्या कर रहे हो as a work कर रहे हो तो उसके उपर भी condition number to not apply condition number to not apply कुश्चन कहना है कि अगर हम 183 और या 283 दो साल दो साल नहीं करेंट येर का ही चेक करेंगे हाँ चार सालों में मैंने कहा 365 दिन चार सालों में अगर वो 365 से ज़्यादा रह लेता है कोई बुरा ही नहीं है उसमें वो complete रहेगा ठीक है अभी काफी सारे question भी देखेंगे एक बार मैं concept एक बार खतम कर लूँ न फिर सारे हम points पर आ जाएगे चलिए एक और point देखते हैं third point बोला गया Indian origin तीसरा exception तर इंडियन origin पता है कोन होता है दिखाते हैं आप एंडियन origin यह तो देखो आपको मैं दिखा रहा था crew member यह देख लो crew member ऐसे होते हैं यह जो यहां पर टर्बन में है वो तो मुझे captain लग रहे हैं यहां पर सरदार जी जो है वो क्या है captain वो crew member नहीं है इसके साथ में जो यह सारे है न यह कैदी नहीं है यह crew member है उससे पर काम करने वाले ठीक है न वो क्या है crew member तो इनकी बात कर रहे हैं अगर कोई ऐसा ही काम कर रहा है तो उसके उपर जब captain है न तो captain के उपर तो सर दोनु इंडियन और इजन का मतलब है जब भारत डिवाइड नहीं हुआ था देखो अजादी की तो बात करें अजादी का तो छोड़ो एक भारत डिवाइड हुआ था ठीक है ना 1947 में इंदिया और पाकिस्तान जिसके भारत के दो हिस्से हो गए थे तो डिवाइड हो गया था तो या तो कोई भी वेक्ति या तो खुद पर्सन या उसके मम्मी पापा या उसके दादा दादी ग्रेंट फादर ग्रेंट मदर या नाना नानी अगर ये इंडिया में बौन हुए हैं 1947 से पहले तो आप या आप खुद 1947 से पहले तो आप माने जाओगे इंडियन ओरीजन यानि आपका इंडिया से एक गहरा नाता है उसे बोला गया इंडियन ओरीजन आप इंडिया ओरीजन का मतलब क्या वहीं से निकले हुआ तो कल्पना चाबला अभी एज पता चल रही होगी कितनी है मान लो 40 साल होगा तो इसके जो दादा दादी होंगे नाना नानी होंगे क्या कल्पना चाबला की अगर बात करें उसके दादा दादी नाना नानी अगर इंडिया के अंदर बॉन हुए होंगे 1947 से पुराने ही होंगे वो तो इसलिए इसे मैंने क्या बोला इंडियन ओरीजन ऐसे बहुत सारे क्रिकेटर भी है इंग्लेंड मे एक क्रिकेटर हुआ करता था मॉनटी परीशर के नाम से होता था मॉन्टी पनीशर होता है परीशर था कुछ मतलब मेरे सिम्पल सी बात है सर आप या आपके मम्मी पापा या आपके दादा दादी या आपके नानानी 1947 डिवाइड होने से पहले अगर इंडिया में पैदा हुए हैं तो आपको एक status मिलता है इंडिया में special status जिसको बोला जाता है इंडियन तो सर आपके उपर भी condition number two not apply यह तीन व्यक्ति ऐसे हैं जिसके उपर condition apply इन तीन व्यक्ति के लिए स्रिफ कौन सा condition चेक करोगे 182 वाला स्रिफ 180 दूसरे वाला 60 और 365 वाला चेक नहीं करना यह सब ठीक ठाक चल रहा था इतनी सी बाते हैं सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था तो उस situation के अंदर देखा जाए तो इंडिया के अंदर लास्स से लास्स एर एक amendment आया एक amendment क्या आया सर के जो इंडियन और रीजन है न अब कुछ बच्चे कह रहे है रिप मेरे को पता नहीं कलपना चाबला का क्या है कलपना चाबला अच्छा फिर sorry भाई ठीक है मैं तो एक example ले रहा था कोई मिला नहीं जो जाना पेचाना था थोड़ा ये ले लिया साइद मेरे को विजय मालिया ले लेना चाहिए था है यह ठीक है न ठीक है चलिए कोई बात नहीं आपको बस concept समझाना है concept मेरे इसाब से जिन बच्चों क सफे के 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 अंदर मतलम मेरा कहने का मतलब बहुत सिंपल सी बात है सर, अन्ट होता है अगर कोई वहिकती या उसके दादा दादी या नानानी बॉन कहान हुए हो, इंडिया में कभ आ जानी से पहले तो उसे क्या है स्टेटुस मिल जाएगा इंडिया उरिजन, लास्ट Y er government को यह बात समझ में आ गई कि ऐसे तो बहुत सारा पैसा इंडिया के अंदर ट्रांसफर होता है उसमें दादा दादी को ट्रांसफर किया जाता है उसमें बोला कि सर इसके इसके अंदर आपके उपर कंडीशन नंबर सिर्फ वन अप्लाई हो रहा है लेकिन एक और कंडीशन ग थीक है आप दोनों पर कोई कारवाई नहीं होगी इनको नहीं छोड़ा गया इनको बोला गया कि आपका इंडियन ओरीजन हो ओके आपके ऊपर हम एक और कंडीशन लगाएंगे अगर आपकी इंकम not exceed 15 lakh अधर दन इंडियन इंकम, पॉरें इंकम मतलब कहा गया कि जो इंडियन ओरीजन है अगर उसकी इंकम भी साथ के साथ आपको अगर 182-182 वाला सिर्फ चेक करना है न तो उसका जो इंकम है foreign income को छोड़ दो इंडिया की इंकम अगर 15 lakh रुपए से कम कमाया जा रहा है मान लेते हैं कि कोई इंडियन सिटीजन है जो की बाहर रह रह रहा है काफी टाइम से जैसे विजय मालिया उसने करोड़ों रुपए इंडिया के अंदर इंवेस्ट कर रखा है और पता चल जाए गौर्मेंट को करोड़ों रुपए इंडिया के इंदर इंवेस्ट कर रखा तो उसके से ब्याज ब्याज फिरिफ 14-15 लाख तो बनी सकते हैं तो अगर उसका ब्याज 15 लाख रुपए तक रहा तब तो हम उसको छोड़ देंगे तब तो यही सिंपल सा रूल चलेगा लेकि तो सर इसका मतलब अगर इसकी इंकम 15 लाख अधर दन फॉरन इंकम मैंने कहा कि नॉट एक सीड इसका एक सीड नहीं होना चाहिये तो एक कोश्शनव को इसकी इनकम 15 लाख से जाधा हो गया तो क्या लगेगा तो ऐसकी सिचुएशन में क्या लगने वाला है? देन बोला गया अगर इफ इनकम एक्सीड फिफ्टीन लेक कौन से वाला अधर देन फॉर निंकम तो सर आपके उपर कंडीशन नंबर टू अपलाई हो जाएगा सर आपके उपर कंडीशन नंबर टू अपलाई हो जाएगा लेकिन ध्यान रहे कंडीशन नंबर टू के अंदर क्या था बताएंगे जरह थोड़ा याद हो तो सर कंडीशन नंबर टू में था 60 दिन होना चाहिए और 365 दिन पिछले चार सालों होना चाहिए, तो sir condition number two जरूर अपलाए होगा, लेकिन 60 दिन जहां पे बोला गया है न, उस 60 दिन को थोड़ा सा हम बदल देंगे, और उस 60 दिन के अंदर हम 60 days की जगह पे आपका चेक करेंगे 120 days, आपका क्या चेक करेंगे 60 days की जगह पे 120 days, इसका मतलब sir, आपका कहना है, यह 60 दिन है, इसके साथ भी कोई और रूल है क्या, बिलकुल, इसके साथ एक रूल बन जाता है, 120 days and 365 days in a last four years, लेकिन यह सब के उपर अपलाई नहीं होता, sir, यह किस के उपर अपलाई होता है, सिर्फ और सिर्फ, इंडियन औरीजन, और sir, सभी इंडियन औरीजन पर अपलाई होगा, यह कुछ एक इंडियन औरीजन पर, sir, सभी पर अपलाई नहीं होगा, जिसकी इंकम एकसीड हो रही होगी, यह सभी इंडियन पर होगा, नहीं होगा, no sir, यह सरिफ उसी के इंकम होगा, जिसकी इंकम, whose income, एक्सीड 15 लैक मैं हर बार वर्ड यूज कर रहा हूँ एक्सीड इसका मतलब 15 लाग है तो वो बच गया और कौन सा 15 लाग इंडियन इंकम अधर देन फॉरन इंकम लॉ में कहा है अधर देन फॉरन इंकम यह पिछले साली अमेंडमेंट आया था जो चेंजिस आया था ना वो पिछले साली करा था कोवीड के दूरेशन में फिर से एक बर दुबारा देखते हैं सर इंकम टेक्स में रेजिदेंशल स्टेटस में आपके दो स्टेटस है या तो आप रेजिदेंट होगे या नोन रेजिदेंट होगे रेजिदेंट होने के ल रेजिडेंट माने जाओगे इन केस आप इन दोनों से बच जाते हो तो आप किसमें चले जाओगे नोन रेजिडेंट में लेकिन फिर कुछ exception cases है सर exception cases क्या है तीन condition के अंदर आपके उपर ये वाला rule apply नहीं होगा स्रिफ और स्रिफ ये वाला rule apply होगा condition number one अगर आप क्रिव मेंबर की तरीके से काम करते हो condition number two अगर आप काम करते हो Indian person outside India for the purpose of employment और condition number three अगर आप क्या हो Indian origin हो लेकिन Indian origin के अंदर सरकार ने थोड़ा सा लफड़ा डाला हुआ है 15 रुपे वाला अगर आपकी income 15 रुपे से ज्यादा है इंडिया वाली income की बात कर रहा हूँ अगर आपकी 15 रुपे से क्या है ज्यादा है ऐसे situation में आपको माना जाएगा आपके उपर apply होगा condition number two भी लेकिन two होगा with change के साथ वहाँ पर 60 की जगह पर क्या चेक कर लिया जाएगा 120 दिन पहले बात को समझी या नहीं foreign income नूट नहीं करेंगे हम अगर कोई foreign income हो रहा है तो नहीं देखना उसको अगर मान लो कोई person है जैसे मान लेते हैं विजय मालिया की बात कर लेते हैं विजय मालिया जो है वो क्या करता है इंडिया से पैसे कमा रहा है उसकी 13 लाक रुपे इंकम हो रही है और बाहर करोड़ों रुपे कमा रहा है foreign income हो तो उसको हम non resident के category में रखेंगे उसके उपर स इसी का सन बिल्कुल यह concept आगे आएगा अमन दीप यह remittance का part है सारी चीज़े हम करेंगे आगे यह हाँ जी जितने बच्चे भी live है जो है फटा फट से comment लिखिए ताकि मैं इसके आगे और जा पाँ चलो एक छोटी सी point आ रहे है उसको करके फिर हम इसको conclude करेंगे सिर्फ basic condition खतम हो जाएगा एक point यह है कुछ ऐसे वेक्ति भी है कि वो पैसा तो कमा रहे हैं और वो कहीं का residency नहीं हुआ जैसे मालो 50 दिन रह गया इंडिया में 50 दिन रह गया USA में 50 दिन रह गया उस्टेलिया में 50 दिन चले गया पाकिस्तान में 50 दिन चले गया नेपाल में पूरे इंडिया घूम लि अब इस तरीके से देखा जाए तो वो टेक्स के दाएरे से तो बच गया ना तो इंडियान गौर्मेंट एक और अमेंडमेंट लेके आई section 6 1a के अंदर कि अगर ऐसा कोई वेक्ति है जो कहीं पे भी उससे टेक्स नहीं वसूला गया और अगर उसकी इंडियान इंकम 15 वो इंडिया के अंदर रह रहा है नहीं रह रहा है सारी बाते करेंगे इके करके नहीं नोट्स करने के लिए मैं प्रॉपर टाइम दूँगा जब तक खतम नहीं कर लूँ अभी इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट्स है दीपक मैं जो भी आपके हैंड्रेस का कोईरी है ज 20 22 दिन रह रहे है कों पागल है जो बोलेगा हम साथ दिन रह रहे हैं इंकम टेक्स वाला के साथ तो हमेशा रहेगा नहीं यह तो बोल देगा मैं इस दिन मैं तो इतने दिन नहीं रहा भाई तो इंडिया के अंदर नहीं दो लॉज है एक सेकेट इंडिया की हम बात करें तो दो लॉज है इंडिया की हम बात करें तो दो लॉज है एक है क्रिमिनल लॉज ठीक है ना क्रिमिनल लॉज के अंदर क्या है और एक है हमारा इंकम टेक्स का लो दोनों के कहानी देखो किस तरीके से होता है अब तो गवर्मेंट ने भूला है कि किसी भी व्यक्ति को आप हतकड़ी भी नहीं लगा सकते क्यों उससे उसका इंसल्ट होता है अगर किसी ने मडर कर दिया है आप देखना कई बार ठीक है अगर किसी का मडर कर दिया है या कुछ भी उसके उपर आरोफ है जब तक उसके उपर तै नहीं हो जाता हाँ तो हाथ पकड़ के ले जाएंगे या रसी पहले बाहन देते थे अब रसी सायद बाहन देते हैं जो कोई जादा ही अगर है हतकड़ी नहीं लगाते हैं ऐसा क्यों कानून बनाया गया तो जज़ बानते हैं कि भाई इसके उपर इलजाम लगाया गया है जज़ बोलते हैं मेरी नजरों में सबसे भोला यही है इसने murder कर दिया सबसे भोला यही है किसने इजाम लगा है पुलिस वालों ने बोला कि हमने देखा है हमारे पास complaint आए तो पुलिस वाले आपकी जिम्मेदारी बनती है प्रूव करिए कि इसने murder किया है आप देखते हैं जैसे murder का case होता काफे दिन तक चलता है सिर्फ यही law है जो उस वज़े से और दूसरा कानून है income tax का income tax में judge बोलते है कि जिसके ओपर लगाया गया है इल्जाम के उसने income tax की चोरी की है वही चोर है अगर वो बोलता है मैंने income tax की चोरी नहीं की है तो उसकी जिम्हेदारिया प्रूफ करे के तुमने चोरी नहीं की है तो दोनों law का देख रहे हो एक में judge सामने वाले कल्पिट को सामने वाले व्यक्ति को क्या मान रहा है innocent criminal law के according और income tax के law के according उसे criminal ही मान रहा है कि बाई तुम ही तुमने ही सारा का सारा जो है यह काम किया है इसकी वज़े से इसी लिए आपने देखा होगा cvi का rate income tax rate यह जल्दिल्दी फटाफट से हो जाता है इसमें पूछा नहीं जाता है इसमें फटाफट बंद के पकड़ के जेल फटाफट डाल दिया जाता है लेकिन murder case के अंदर देखोगे murder कर दिया है फिर कुछ दिनों बाद फिर घुम फिर के आ जाता है अभी चल रहा है case तो यह कहान ही चलती रहती है तो अब कहते हैं कि sir कैसे पता चलेगा 182 days तो ऐसे situation में आपने अगर government को नहीं बताया कोई बात नहीं लेकिन जब आप government के पास गलती से चले गए तो government कहेगा हम तो बोल रहे हैं 180 दिन तुम prove करो कैसे नहीं तुम prove करोगे कि कैसे नहीं किया है अगर आप आते हो इंडिया और government को कानो कान खवर नहीं लगती आपके उपर कोई tax नहीं लिया जाएगा लेकिन अगर government को पता चल जाता है तो आप से जब पूछा जाएगा तो आपकी responsibility आप प्रूफ करी अगर आपने प्रूफ कर दिया 182 days तो फिर आपको tax नहीं लिया जाएगा आप बच जाओगे अगर आपने प्रूफ नहीं कर पाए तो फिर आपको tax देना ही देना पड़ेगा हर जगह पे बोला गया in India अब सबसे पहले define करना होगा तर इंडिया का मतलब क्या है खीक है ना क्या बोला गया हर जगह पे इन इंडिया कि अगर बच्चे कह रहे हैं कि सर गली में ऐसी बाते मत करो मर्डर हुआ था तो पुलिस वालों ने इंकाउंटर कर दिया है तो मैं कोट की बात कर रहा हूँ वो तो कोट तक गया ही नहीं तो ऐसी बाते मत करो दूसरा पूछ रहा है भाई साब आप कहां रहते हैं वह भी बताओ यहां तक एक छोटा सा पॉइंट और मुझे क्लियर करने दे जो लाइव क्लास में बच्चे हैं मैं एक सिंपल सा पॉइंट आपको समझाना चाहता हूँ बस का कह रहे हैं चलिए अब पहले हम डिफाइन कर लें सर इंडिया क्या कहा गया इंकम टेक्स के अंदर इंकम टेक्स के अंदर इंडिया को भी डिफाइन किया गया कुछ बच्चे डाउट पूछ रहे हैं बस मुझे टाइम दीजिये कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि इंडिया कुछ बच्चे हैंड रेस कर रहे हैं सर अवर्यटिंग इस क्लियर कैरी ओन टॉपिक ओके ठीक है चलिए आपके सामने लेके आते हैं यह क्या है यह भारत अब इसके अंदर इंडिया की बात करें तो यह सारा का सारा एरिया क्या है इंडिया का इसके साथ वाला यह सारा एरिया क्या है यहाँ पे है क्या वैसे पान यहां पर पूरा पानि है, इस side में अलग area चले जाता है इस side में अलग area चले जाता है, तो इंडिया को define करते हुए हना हर country का अपना जहां पर यह खतम हो रहा हैना लाइन, इस लाइन को खतम होने के बाद भी कुछ एरिया उनका अपना माना जाता है, ऐसा नहीं है कि यह यहाँ खतम हुआ, तो इसका मतलब सर यहाँ से कितना एरिया यहाँ पर माना जाता है, तो जवाब है यहाँ यहाँ पर 12 Nautical Mile, अब पानी है, पानी को किलो मेटर में न नापहुए ने नाप सकते नाप सकते पानी का वेस होता है तो इसको नापने के लिए हम यीजे करते हैं जैसे कि न 22 आपका इंडियَ का ही हिस्सा माना जाएगा कि तुएचा आपका इंडिया और आ अलग अलग देखो GST के हिसाब से अलग होता है यहां के हिसाब से अलग है 12 नौटीकल माई तक इंडिया के इससा माना जाएगा और इंडिया का जो territory border होता हैं वो कहीं से जादा होता है लेकिन फिर भी बोला गया कि अगर टुईल 12 nautical mile हो, माल लो कोई बैठती यहां पर बैठके तास खेल रहा है, अब वो आ गया 12 nautical mile के अंदर, उसे बोला जागा भाई, तुम इंडिया में ही थे, अब तुमें टेक्स देना पड़ेगा, ठीक है न, सेम, इंडिया से उपर, कुछ बच्चे बोलते हैं, हम तो इंडिया यहीं पर होते हैं, तो बोलते हैं, हम इंडिया के पार्टी नहीं है, तो फिर भी उनसे टेक्स लिया जाता है, दूसरा, एयर में, अगर इंडिया से उपर एयर में भी हो, आप earning कर रहे हो उस टाइम पर, तो वो इंडियान income ही मानी, जाएगे, कैसे? एयर में आप कोई भी आप मानलो परशांपल इंडिया के जो की पूरा एरिया है हमारा उस एरिया के उपर कोई एरो प्लेन है यह यह कुछ ऐसा काम कर रहे है आप ने थे हैं अगर अगर आपने पैसे ओपर कमाएं ए過去 मेरी सिम्पल सी से से उपर से चला गया तो उसे green card मिल जाएगा यह rule है सर कैसे पता चलेगा उस time पर इतने सारे videos है उतने सारे crew member है सभी तो witness है तो यह क्या रहता है rule है ऐसा ही India के अगर air की बात करें कोई पैसे कमा रहा है जो भी witness अगर कोई भी मिलता है तो उस case के अंदर उसे इंडिया का income माना जाएगा और अगर 12 nautical mile तक रहता है तो भी उसे इंडिया का income माना जाएगा यह पूरा का पूरा हमारा में और मुंबई से आने के बाद इधर ही है न मुंबई कि तर है आज चलो छोड़ो जहां भी है मुंबई में आए 10 दिन यहां पे रुके 15 दिन यहां पे रुके 20 दिन यहां पे रुके 30 दिन यहां पे रुके 50 दिन यहां पे रुके तो सर इंडिया में रुकने का मतलब है आप इंडिया के किसी भी जगह पे रुखेगे हो तो इंडिया में ही सब को जोड़ के 182 डेज काउंट कर लिया जाएगा ऐसा नहीं जरूरी है कि एक ही प्लेस पे आपको रुखना है बिल्कुल अगर 180 दिन से ज़्यादा टूर करेंगे तो उनसे भी लेंगे यह 60 दिन, 35 दिन वाला कॉलिफाई करो उससे भी लेंगे हम इसके बाद बोला गया कि जब कोई इंडिया के अंदर आएगा मान लो कोई वेक्ति अचानक से 182 डेज हो रहा है वो तो बच गया लेकिन बोला गया जिस दिन इंडिया में आओगे ना आप बोलता है कि सर मैं तो बारा बज़ बारा बज़े आया हूँ मैं एक सेकिंड पहले आया हूँ तो अगर कोई ऐसा है जो कि इंडिया के अंदर आता है तो डे ओफ अराइवल माना जाएगा आप हिंदुस्तान में यह हो चाहे एक मिनट के लिए क्यों ना हुआ जैसे दिन सुरू होता है कब जैसे कि अगर मैं 11.69 की बात करूँ तो आज की तारिकी 11.69 की रहेगी कितनी तारिका साथ है छे तारिक रहेगी 11.69 के बाद 12.01 पे साथ तारिक आ जाएगा 12.69 के बाद 12.69 पे इस तफाकन वो इंडिया में आ गया इंडिया के टेरिटरी वाटर इंडिया के एयर में वो आ जाता है और टोटल इंडिया में बन रहे हैं 181 दिन अब गवर्मेंट चेक करेगा कि भाई जब आ रहे थे तो कहां थे तो देखा ए 11.69 पे वो इंडिया में आया था फिर्फ कितने एक मिनिट के लिए इंडिया में था एक दिन के लिए बोला जाएगा तुम पूरे दिन के लिए इंडिया में थे तुम्हें टेक्स देना होगा यानि सिंपल सी बात है सर days of arrival कितने जो भी दिन हो कितने time के लिए आयो matter नहीं करता 24 घंटे के लिए माना जाएगा आप इंडिया में ही यो भले ही आपने एक मिनट पहले छोड़ दिया हो इंडिया के तो क्या याद रखना है कि 182 डेज या 60 डेज 365 डेज के लिए compulsory नहीं है कि person एक ही जगह पर stay हो पहली बात दूसरी बात सर जरूरी नहीं है जो day of arrival होगा वो भी कहां counting होगा इंडिया के अंदर डे of departure कहां count होगा इंडिया के अंदर माना जाएगा कुछ pilots होते हैं जो कि few hours के लिए आते हमेशा होते हैं ना पाइलेट मान लेते हैं कि आप दुबाई का देखो तो दुबाई से और इंडिया का distance कितना है बोलते हैं धाई से तीन गंटे में पहुंच जाते हैं दिन में तीन है तो यहां पर कुछ important point है हां जी बताइए अगर वो क्रिव मेंबर है तो अप्लाई नहीं होगा दूसरा वो चीज रहेगे ठीक है ना इंडिया से बाहर जाने का आपको पता यह इंडिया से बाहर चलेगा employment purpose के लिए तो आपके उपर क्या लगेगा exception इंडिया वे as a crew member आप जा रहे हो बाहर तो उस case में भी आपके क्या लगेगा exception अगर आप Indian origin हो उस case के अंदर चेक करना पड़ेगा आपके income Indian income 15 लाग से जा साथ दिन के जगाए पर 120 दिन apply करके आपका चेक कर लेंगे लेकिन कुछ वेक्ति है जो कि किसी भी country के अंदर resident नहीं हुआ लेकिन उससे इंडिया से 15 लाग रुपे के income आ रही है उसे बोलेंगे तुम इंडिया में एक दिन के लिए नहीं रुखे कोई फरक नहीं पड़त कि तुम इंडियन रेजिडेंट हो और तुम्हें यहां पर टेक्स देना पड़ेगा यानि सर मोटी मोटी बाते करें तो यहां पर कुछ रूल है रूल क्या है पॉइंट नमबर वन नोट नमबर वन यह है नो नीड टो स्टे इन इंडिया एट वन प्लेस यानि कोई जरूरत नहीं है कि इंडिया के एक ही प्लेस पे आपको रहना है आप घूम सकते हो इंडिया में तब भी काउंट होगा डे ओफ डिपार्चर मतलब जाने का और डे ओफ अराइबल बताओ कहां काउंट होगा इंडिया में काउंट होगा ठीक है ना नौटिकल माइल कितने नौटिकल माइल है 12 नौटिकल माइल तक होता है नौटिकल माइल किसके लिए यूज करता है सिंपल से बात है ठीक है तो हमने अभी क्या देखा है सर अभी तक जो चेक किया ना एक इंडिविज्वल का रेजिदेंशल स्टेटस में फटा-फट दो मिनट के अंदर कंक्लूड करता हूं इसको खतम अभी क्लास खतम नहीं होने जा रही तो मैं फटा-फट से कंक्लूड कर तो उसे हम क्या बोलेंगे तुम इंडियन रेजिदेंट हो लेकिन एक्सेप्शन तीन केसिस है नंबर वन इंप्लॉइमेंट परपस के लिए बाहर जाओगे तब आपके उपर स्रिफ 182 वाला अपलाए होगा क्रिव मेंबर हो तो आपके उपर कौन सा अपलाए होगा 182 व को भी अपलाई कर दिया जाएगा लेकिन कुछ चेंजिस करते हुए चेंजिस क्या है वहाँ पे 120 डेज कर दिया जाएगा एक और इसके अंदर डीम्ड रेजिदेंट का प्रोविजन आया लास्ट यर क्या प्रोविजन था सर अगर आप कहीं भी किसी भी कंट्री के अंदर रेजिदेंट नहीं हो पा रहे हो लेकिन इंडिया के अंदर से आपकी इंकम 15 रुपे से उपर हो रहा है तो आपके लिए हम 182 डेज 60 50 छोड़ो बोलेंगे तुम रेजिदेंट हो और लाओ टेक्स क्यूंकि तुम बाहर तो बच गया इंडिया से पैसा कमाई रहे हो तो आ यहां तक तो वह हो जाएगा सिर्फ रेजिदेंट अब देखेंगे के वह ओडिनेरी रेजिदेंट है मतलब बिल्कुल भाई इंडिया का मतलब उसे तो टेक्स देना ही देना है बच नहीं सकता एक नोन ओडिनेरी रेजिदेंट यानि एन आर आई जिसे बोलते हैं तो मतलब नौन और इसके लिए मैं आर वर्ड का इस्तमाल करूंगा मतलब रेजिदेंट अब किस किस का क्या क्या डाउट है देख लेते हैं अब फटा फट से बताइए फिर हम आगे टॉपिक पर चलेंगे कोशन है सर अगर कोई परसन कहीं बाहर का रेजिदेंट भी नहीं हो आप 182 डेज इंडिया में आगर वो बोल देती है इंकम टेक्स वाले आए आपके उपर इल्जाम लगा दे कि भाई तुम 500 दिन से 500 दिन तो नहीं होते साल में आप 200 दिन से इंडिया के अंदर रह रहे हो अगर आपके उपर एक इल्जाम लगा दिया जाए और तो फिर या फिर नई थे अगर गौर्वर्मेंट के नजरों से बच गए तो फिर आप कोई है नहीं तो चोड चोरी करता हुआ पकड़ा जाए तो चोर है नहीं पकड़ा गया चोरी करते हुए तो चोरी नहीं है वो सिंपल से बात है यहां तक क्लियर है फटाफट से नोट कर लिजिए इसको जिन बच्चों का अब doubt है hand raise करके अपने doubt को भी पूछ सकते हैं